Rjd supremo Lalu Prasad Yadav के सिंगापुर से बिहार आने की खबर से बिहार की राजनीतिक गलियारा एक बार फिर से हरकत में आ गया है। उन्हें बिहार की राजनीति के जबरदस्त खिलाड़ी माना जाता है और सामाजिक न्याय के मसीहा कब किसकी राजनीति की बगिया उधेड़ दे, ये समझना किसी के बस की बात नहीं है। राजनीतिक विशेषज्ञ ये मानते हैं कि इस खास समय में सबसे ज्यादा सावधान अगर कोई नेता होंगे तो वो है नीतीश कुमार। ऐसा इसलिए क्योंकि एक समय लालू प्रसाद और नीतीश कुमार की जोड़ी राजनीतिक जगत में काफी मशहूर थी। 90 के दशक की तमाम नीतियों की नायक यही जोड़ी रही थी और सत्ता समीकरण को पलटना हो या फिर नया सत्ता समीकरण बनाने में इनका कोई मुकाबला नहीं। लालू यादव की ताजपोशी को कैसे रघुनाथ पांडे को खड़ा कर अंजाम दिया गया था, यहाँ के राजनीतिक गलियारा में यह आज भी चर्चा का विषय बनता रहा है। नीतीश कुमार उनकी जोड़ तोड़ की राजनीति के सबसे करीबी गवाह रहे होंगे। सो इस खास समय में जब तेजस्वी की ताजपोशी को लेकर राजद काफी उतावला है, ऐसे में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का आगमन बिहार की राजनीतिक दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। ऐसे में सिंगापुर से आ रहे लालू यादव का क्या होगा Plan, आइए आपको बताते हैं। दरअसल rjd supremo Lalu Prasad Yadav के बिहार आने की खबर से ही राजद कार्यकर्ताओं में उत्साह बढ़ गया है और राजद के पूर्व सांसद अली अशरफ फातमी और विधान पार्षद विनोद जायसवाल की माने तो राजद सुप्रीमो 10 फरवरी को बिहार आ रहे हैं और उनके आने की खबर से महागठबंधन के नेताओं की उम्मीद को पंख लग गए हैं। कहा जा रहा है कि बयानों के जरिए जो मतभेद पैदा किया जा रहे हैं उसके समाधान की उम्मीद जेडीयू के नेताओं को भी है। वहीं महागठबंधन के नेताओं की उम्मीद यह है कि आते ही लालू सुधाकर सिंह और प्रोफेसर चंद्रशेखर और आलोक मेहता के बयान के बाद जेडीयू और राजद के बीच बढ़ती खाई को पाट कर गठबंधन की राजनीति को मजबूत करेंगे। बता दें कि राजद सुप्रीमो का दूसरा लक्ष्य विपक्षी एकता की मुहिम को धार देना भी हो सकता है और लोकसभा चुनाव में अब बमुश्किल 1.5 साल का वक्त बच रहा है। वहीं तीसरा लक्ष्य ये भी हो सकता है कि लालू तेजस्वी की ताजपोशी की जमीन तैयार कर सकते हैं, जिसका सपना राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह, वरीय राजद नेता शिवानंद तिवारी या फिर उदय नारायण चौधरी देख रहे हैं। वहीं एक चौथी संभावना राजद और जेडीयू के विलय को लेकर है। उपेंद्र कुशवाहा लगातार इशारा कर रहे हैं कि राजद और जेडीयू में डील हुई है। वहीं राजनीतिक विशेषज्ञों की माने तो राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का आगमन सत्ता के परिवर्तन काल का सूचक है। एक पिता के लिए पुत्र को राजनीति के शीर्ष स्थान पर देखना लाजमी है। वो स्वस्थ नहीं चल रहे हैं, अपने स्वास्थ्य को देखते हुए वो अपने पुत्र की ताजपोशी की हर संभव कोशिश करेंगे और इसके लिए वो नीतीश कुमार को विपक्षी एकता की दिशा में आगे बढ़ाने का संकेत देंगे। जिस तरह से नीतीश कुमार पर लगातार हमले हो रहे हैं और वह भी राजद के मंत्रियों की तरफ से, उससे लग रहा है कि बिहार में नीतीश कुमार का असर कम हो रहा है। ऐसा लगता है कि नीतीश कुमार को विपक्षी एकता का ही मुहिम में संलिप्त कर राजद सुप्रीमो तेजस्वी की ताजपोशी की तैयारी में जुट जाएंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर ले। साथ ही हमारे Facebook पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।